हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम बेक टो चिकीज बाइलोजी अनदर वीडियो टुटोरियल तुड़े आज हम लोग देखेंगे कि मोनो कोलोनल एंटीबोडी क्या होती है और हम लोग हाइबर डोमा टेकनोलोजी के थुरू कैसे मोनो कोलोनल एंटीबोडी को जनरेट करते हैं क कैसे हम लोग सिंदेसाइज करते हैं यह आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे तो इस वीडियो को आप लोगों को स्किप नहीं करना है आप लोगों को इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखना है विकोज क्योंकि अगर आप लोग इस वीडियो को मिल जाएगा और उस question का arts को विडियो के नीचे comment box में typeube तो स्टाट करते हैं मोंकॉलोणल एंटिबोडी कैसे हम लोग बनाते हैं by the help of hybridoma technology ठीक है तो hybridoma technology is a method of forming hybrid cell cell lines called hybridomas by fusing a specific antibody producing B cell with a myeloma cell, myeloma cell जो हमारी होती है यह हमारी एक तरह की cancerous B cell होती है आप लोगों को confused नहीं होना है terminology पर आप लोगों को बहुत ध्यान देना है क्योंकि अगर terminology आप लोगों के अच्छी नहीं है तो आप लोग जो biological domain है इस domain में आप लोग बिल्कुल भी अच्छा नहीं कर पाएंगा आप लोग हमेशा confused रहेंगे और आप लोगों के जो concept हैं वो clear नहीं होगे तो आप लोगों को सभी topics को different types से अपने माइंड में एक तरह से store करके रखना है देन उनको आप लोग यूज करेंगे तो आप लोगों को confusion बिल्कुल भी नहीं होगा हम लोग अपने topic पे चलते हैं the antibody produced by the hybridomas hybridomas are all of single specificity and are dear for monoclonal antibody ठीक है अब कैसे-कैसे hybridoma technology के तुरू हम लोग यहाँ पे जो हमारी monoclonal antibody है उसको कैसे हम लोग synthesize कर रहे हैं पूरे procedure को आज हम लोग यहाँ पे देखेंगे आप लोगों को बहुत ही ध्यान से इस video को देखना है आप लोगों को बहुत ही अच्छे से इस पूरे topic को understand करना है क्योंकि बहुत सारे जो हमारे competitive exams हैं हमारे बहुत सारे competitive exams में यहाँ से question arise होते है जर्नली तो friends जैसे हमारा यहाँ पे एक mouse है ठीक है mouse का और हमारा जो immune system है वो 99% similar है ठीक है तभी हम लोग जितने भी हमारे immunologic experiment होते हैं उनमें mouse को use करते हैं as a ideal organism ठीक है तो friends देखते हैं mouse ठीक है mouse जो है इसमें हम लोग injection की help से एक छाँ से हम लोग antigen को insert कराते हैं ठीक जब हम लोग इसमें अपना antigen insert करा देते हैं तो हम लोग इस से इस माऊस से इसकी spleen हम लोग यहाँ पर आइसुलेٹ कर लेते हैं और जो हमारे पास周र्वश से हम लोग आप लोग देख सकते हैं that produce antibody against antigen हम लोग वो B-cells ही यहाँ पर isolate करेंगे जो B-cells हमारी antigen के against antibody प्रोड्यूस कर सके आप लोगों को बता है कि B-cell के पास में एक capability है कि वो antibody को produce करे antigen के against तो आप लोगों को यहाँ पर confused नहीं होना है then हम लोगों को क्या करना है next step में हम लोग क्या करके रखते हैं कि जो हमारी cultured mouse myeloma cells होती है एक जगह पर हम लोग अपनी mouse की myeloma cells को cultured करके रखते हैं अपने media में और myeloma cells मैंने बताया आप लोगों को एक तरह की cancer B-cells होती हैं इनको हम लोग other side कहीं पर हम लोग अपनी lab में cultured करके रखते हैं mouse myeloma cells को तो हम लोग इन cultured mouse myeloma cells को यहां से लेते हैं और हम लोग क्या करते हैं myeloma cells हमने यहां से अपना हमने ले ली हैं अब हम लोग क्या करेंगे कि एक test tube हम लोग लेते हैं इस test tube में हम लोग अपनी जो हमारी spleen cells हैं contain B cells that produces antibody against antigen इन cells को और जो हमारी myeloma cells है या हमारी cancer B cells है इनको यहाँ पर mix कर देंगे तो अब क्या होगा कि हमें यहाँ पर 3 type की cell मिलेंगी एक होगी हमारी unfused splene cell या नि जो हमारी cells है हमारी myeloma cells है या हमारी cancer B cells है और जो हमारी spleen cells हैं sorry spleen cell में जो हमारी b cells है that produce antibody against antigen ये cells आपस में यहाँ पे fuse होंगी और कुछ cells हमारी ऐसी होंगी जो fuse नहीं होंगी ठीक है तो unfuse spleen cells हमें यहाँ पे मिलेंगी और unfuse myeloma cells हमें यहाँ पे मिलेंगी और जो हमारी myeloma cells है आपस में fuse हो जाएंगी ऐसी फींटोर्व नहीं हमारे यहाँ पे दिनोट किया है जो हमारे यहाँ पर एक तरह से blue color है उसे मैंने जो हमारी unfuse spleen cells है उनको यहाँ पे इंडिगेट किया है और जो हमारी amigos hybrid cells है उनको मैंने यहाँ पर बोत कलर से रिपर्जेंट किया है जैसे हमारा red and हमारा blue बोत ठीक है तो friends यह बात हो गई हमारे एक important concept की एक important point की है अब हम लोग अपने next step पर चलते हैं अब हम लोग क्या करते हैं cells transferred to a medium in which only hybridoma cells can grow यह हमारा यहाँ पर एक ऐसा medium है इन plates के अंदर एक ऐसा medium है जिस medium में हमारी जो fuse hybrid cells होंगी हमारी ठीक है वही यहाँ पर grow कर पाएंगी जो हमारी unfuse spleen cell होगी unfuse myeloma cells होगी वो यहाँ पर इस medium में grow नहीं कर पाएंगी क्योंकि इस medium में उन cells के लिए जो एक तरह से survival conditions होती है इस उन्फैबरेबल एन्वारमेंट पर जो हमारी unfuse myeloma cells हो भी डैड हो जाएंगी बट जो हमारी fuse hybrid cells हो यहाँ पर एक तरह से अपनी growth करेंगी और वो यहाँ पर एक तरह से living रहेंगी तो आप लोगों को देखना है यह जो हमारी यह वाली प्लेट थी इसमें जितनी भी इसमें जो हमारी hybridoma cells थी उससे हमारी four cell होई बन गई है ठीक है after cell division और यहाँ पे भी हमारी four cells generate हो गई है after cell division ठीक है आप लोगों को बता है कि जो हमारी cell है उसके पास हमें capability है कि वो multiple number of cells को generate कर सकती है by the help of cell division ठीक है तो hybridoma cells that produce a desired antibody are cultured जिन hybridoma cells को हमने यहाँ पे cultured किया है वो cells जो हैं यहाँ पे antibodies को generate करती है और जिन antibodies की हमें ज़रत है उन antibodies को यहाँ पे generate करती है आप लोग देख सकते हैं यह हमारी जो एक तरह से hybridoma cells थी वो हैं ठीक है और इन्होंने antibody यहाँ पे generate की हैं ठीक है तो आप लोग देख सकते हैं desired monoclonal antibody है हमारी monoclonal antibodies हैं और इन monoclonal antibodies को हम लोग cancer की treatment के लिए यूज करते हैं अगर किसी एक particular जो हमारा human है या हमारे other जहाँ पे cancer की problem है वहाँ पे हम लोग इन सभी antibodies को यूज करते हैं और cancer को हम लोग treat करते हैं तो यह जो हमारी monoclonal antibodies है इनका पहुती ज़्यादा importance है cancer की treatment में तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं production of monoclonal antibodies through hybridoma technology हमने यहाँ पे monoclonal antibodies को बना लिया है by the help of hybridoma technology ठीक है एक important point की बात करते हैं यह point हमारे बहुत सारे competitive exams में पूछा जा चुका है अब तक आप लोगों को इसको underestimate नहीं करना है इसलिए मैंने इसको यहाँ पे mention किया है तो आप लोगों क्या करना है तो आप लोगों को कहीं पे इस point को अपनी notebook में अच्चे से not करना है आप लोगों को इस point को बिलकुल भी underestimate नहीं करना है क्योंकि इस type की question हमारे competitive exams में पूछे जाते हैं like हमारे get by technology exam में हमारे get life science exam में हमारे JNUCEEB by technology exam में और हमारे CSIR net life science exam में हमारे ICAR exam में हमारे ICMR exam में हमारे बहुत सारे exams में यहाँ से question आए हैं और आगे भी आते रहेंगे तो आप लोगों को इस video को बिलकुल भी underestimate नहीं करना है इस video को आप लोगों को अच्चे से देखना है अच्चे से आप लोगों को इस video को type कर सकते हैं और मैं आपकी हर एक problem को solve करने की कोशिस करूंगा और अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं future में भी आप लोगों को ऐसी videos provide कराता रहूं तो please friends मेरे चैनल को subscribe करना मैं बोले और आप लोगों को एक और point यहाँ पे मैं clear कर देना चाहता हूं कि इसके लिए हम protein A linked affinity chromatography हम लोग यूज करते हैं और protein A जो है protein A को हम लोग staphylococcus और यह समारा एक microorganism होता है उस microorganism से हम लोग protein A को isolate करते हैं तो friends यह point भी हमारे बहुत सारे competitive exams में पूछा जा चुका है और यह monoclonal antibody और hybrid domain technology topic से जुड़ा हुआ एक important and crucial point है ठीक affinity chromatography वाला यानि protein A linked affinity chromatography जो है deal करता है monoclonal antibody and hybrid domain technology के साथ में आई हो friends यह video आप लोगों के exam के point of view से बहुत ही crucial होगी बहुत ही important होगी इस video से related अगर आपका कोई question है तो आप लोग उसको जुरूर जुरूर वीडियो के नीचे comment box में type करें और अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं future में भी आप लोगों को ऐसी video provide कर रहता हूं तो please friends मेरे चैनल को subscribe करना नहीं भूलें thank you friends